Morning dear student, myself Pradeep Sharma, your SST teacher. Dear student, आपने इससे पहला वीडियो भी हमने आपको अपलोड किया था इस चैप्टर के बारे में, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। फिर भी हम इसके बारे में हम थोड़ा सा हम दोबारा से आपको ये रिवाइज़ करा देते हैं और इस चैप्टर को आप वन बाय वन पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमने पढ़ा था कंपनी बिकम द दीवान। कंपनी दीवान कैसे बनी थी इसको बता दिया था हमने। एक बार हम थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं कि कंपनी को दीवान कैसे बनाया था, किसने बनाया था, इसके बारे में हम बताते। मुगल एम्परर शाह आलम थे उस समय, शाह आलम द्वितीय appointed the East India Company as a Diwan of Bengal on 12 August 1765। 12 अगस्त और 1765 को बंगाल में दीवानी किसको दी थी? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। किसने दी थी? उस समय मुगल एम्परर थे आपके शाह आलम द्वितीय, उन्होंने दी थी। इसका डेट याद रखना 12 अगस्त 1765। This event was organized in the Robert Clive tent and was witnessed by the Indian and Englishman. तो ये रॉबर्ट क्लाइव के समय में इस्टेब्लिश हुआ था और इसके जो विटनेस बने थे आपको इंडियंस थे और कुछ इंग्लिश मैन थे। For the British this was the landmark achievement. और ब्रिटिशर्स के लिए एक बहुत दूर का, बहुत दूर का ये मील का पत्थर था जो भारत में उनकी सत्ता स्थापित करने में जिसने बहुत बड़ी भूमिका निभाई। इसमें the company was become the chief financial administrator of the territory under this control. जो कंपनी क्या था, जब वहाँ के दीवान बन गई थी तो चीफ यानी कि मुख्य फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटर यानी कि प्रशासन में आ गई थी, यानी कि पूरा जो आर्थिक जो पावर थी, जो कंट्रोल, जो टेरिटरी उनके कंट्रोल में थी, वो ब्रिटिश इंडिया के कंपनी के हाथ में आ गई थी। यह आपने पढ़ा होगा पिछले इसमें। अब इसमें आता है revenue for the company. Revenue का मतलब है कि आपका कलेक्शन ऑफ द टैक्स, उसके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे। कलेक्शन ऑफ द टैक्स के बारे में पढ़ेंगे। तो ब्रिटिश इंडिया कंपनी की बात करते हैं। Company had become the Diwan, it primary focus remain to be trade. पहला तो जब वो दीवान, दीवान बना कंपनी तो उसका प्राइमरी फोकस क्या रहा? उसका प्राइमरी फोकस क्या रहा बच्चों? उसका प्राइमरी फोकस फिर भी ट्रेड रहा। ट्रेड का मतलब है export and import, export and import. Export का मतलब है सामान को बाहर भेजना और इंपोर्ट का मतलब है बाहर से सामान को मंगाना। It wanted, it wanted income from revenue but did not want to set up a regular system of revenue assessment and collection. देखिए ये क्या था, रेगुलर, ये क्या था, रिवेन्यू तो चाहते थे बट क्या था, did not want to set up a regular system of revenue assessment and collection. लेकिन ये ऐसा सिस्टम कलेक्ट नहीं करना चाह, सेटअप करना चाहते थे, नहीं करना चाहते थे कि जिससे कि एक ही प्रकार का रिवेन्यू मिलता रहे। क्योंकि कभी-कभी क्या था, वह फसल बहुत अच्छी हो जाती थी या डेवलपमेंट हो रहा था, तो वो ऐसा नहीं चाहते थे कि एक जैसा ही सेम कलेक्शन रहे वो, या हम ही लोग उसमें कलेक्शन करें। It wanted to increase the revenue, वो रेवेन्यू को इंक्रीज करना चाहे, so that it could be buy cotton and silk low cost.
भाई उनको टैक्स ज़्यादा मिलेगा, पैसा उनके साथ उनके पास ज़्यादा आएगा, तो वो आसानी से जो भारत में मिलने वाले कच्चे माल है, जैसे सिल्क है और जी आपका कॉटन है, तो वो आसानी से वो ख़रीद सकते थे। पहले क्या होता था, वो अपने पैसे से गोल्ड के बदले में वो यहाँ से सामान खरीदते थे। अभी जब यहाँ पर रिवेन्यू कलेक्शन का इनका काम आ गया, इनके हाथ में यहीं का पैसा आ गया, तो यहाँ के पैसे से यहाँ का माल आराम से खरीद सकते थे, क्योंकि पहले उनका पैसा यहाँ पर नहीं चलता था, उसके बदले में उन्हें गोल्ड या और अदर वैल्यूबल चीज़ देना पड़ता था। तो ये आप इसको ज़रूर माइंड करेंगे। बिफोर it become the दीवान, जब दीवान नहीं थे, the company had to be import gold, यानी कंपनी को वहाँ पर गोल्ड इंपोर्ट करना पड़ता था, यानी कि अपने देश से यहाँ पर गोल्ड लेकर आना पड़ता था, सिल्वर चांदी लेके आनी पड़ती थी, चांदी लेके आनी पड़ती टू परचेज गुड्स, यहाँ से सामान खरीदने के लिए। Now revenue collected was use, अब जो उन्होंने रिवेन्यू यहाँ से कलेक्ट किया जो एज ए फाइनेंस में टू परचेज द गुड्स, वो यहाँ से जो सामान खरीदते थे पहले गोल्ड और सिल्वर से खरीदते थे, अब ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर जो रिवेन्यू कलेक्शन किया उसको यहाँ के सामान खरीदने में किया। As a result the value of goods by the company as Bengal doubled in just five years, यानी कि आप देख सकते हैं जो उनके गुड्स की जो वैल्यू थी कंपनी की जो बंगाल में क्या थी, लगभग डबल हो गई थी पाँच साल में ही, आप देख सकते हैं। The company of Bengal, the economy of Bengal was badly affected. Agriculture production went down drastically. Artisans and peasants were unable to make end meets. Artisans were forced to sell goods to company at low prices and peasants were unable to pay the company taxes. अब अब बात कर रहे हैं कि economy of Bengal was badly affected. इससे क्या हुआ, जो बंगाल का जो इकोनॉमी था बहुत बुरी तरीके से प्रभावित हुआ। जो और दूसरी चीज़ क्या है, वहाँ पर जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन था वो बहुत डिक्रीज हुआ। जो आर्टिसन से यानी कि हाथ के दस्तकार, जो वैसे मजदूर थे, जो हाथ से काम हाथ से सामान बनाने वाले थे, जो छोटे किसान थे, पीजेंट का मतलब छोटे किसान की बात करते हैं, वो क्या थे, उनका जो मतलब उनका जो बहुत नुकसान हो रहा था, मेक एंड मीट्स यानी समाप्ति की तरफ चल रहा था। आर्टिसंस को ज़बरदस्ती उस कंडीशन में भी आर्टिसंस को ब्रिटिशर्स ने फोर्स किया कि you have to be pay your prepared goods to the company at low cost. वहाँ पर लोगों को बाउंड किया गया, जो आर्टिसन से हाथ के दस्तकार के जो भी आप माल बनाते हैं उसे कंपनी को आप सस्ते दामों पर दीजिएगा। और जो जो पीजेंट से जो उनकी जो पूरा फसल बर्बाद हो गया था, वो टैक्स देने में अनेबल थे, तो उनको भी फोर्स करा गया कंपनी के ज़बरदस्ती कि आप उनको टैक्स दीजिएगा। अगर सेवनटीन सेवेंटी की बात करते हैं, एक ग्रेट फेमाइन, फेमाइन का मतलब है अकाल, अकाल पड़ा 1770 में, स्वेप्ट अक्रॉस द बंगाल, पूरे बंगाल को उसने बहा दिया। As a result about ten millions people dead, और लगभग जो है टेन मिलियंस का मतलब है कि सौ लाख, One million is equal to ten lakh तो टेन लैक्स तो टेन लाख मिलियन का मतलब है कि हंड्रेड लैक्स यानी कि वन करोड़ लोग, एक करोड़ लोग उस फेमाइन में मर गए। अब need to be improve agriculture अब उन्होंने कहा, अब क्यों Agriculture को उनको इम्प्रूव करने की आवश्यकता पड़ी? मैंने मेन पर्पज़ आपको पहले ही बताया था, उनका मेन पर्पज़ क्या था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स कलेक्ट करना चाहते थे। ये आपका रिवीजन वीडियो है, आप इसको ज़रूर देखें। इससे पहले भी इसी प्रकार का वीडियो हमने लोड किया था, अपलोड किया था, आप उसको भी देखें और ये भी देखें। इसमें ज़्यादा आपको अंतर नहीं मिलेगा। I hope you will get the real knowledge. Next है आपका need to be improve the agriculture. उन्हें Agriculture को इम्प्रूव करने की क्या आवश्यकता पड़ी? The company, company ने क्या महसूस किया? The company felt that it had to do something to ensure regular income. अब कंपनी क्या चाहती थी कि ये नहीं चाहती थी कि उनको कभी टैक्स कम कलेक्शन हो कभी ज़्यादा हो। तो कंपनी क्या चाहती थी कि कंपनी का जो एक रेगुलर इनकम होना चाहिए। हर व्यक्ति आज भी चाहता है कि उसकी एक फिक्स इनकम हो, ना कम ना ज़्यादा, या जितनी उसकी आवश्यकता हो, जा आवश्यकता से ज़्यादा तो हो, लेकिन वो हो रेगुलर हो। ऐसा ना हो कि अभी तो हो गई है फिर दस दिन, फिर जो दस महीने अलग ना हो। कोविड नाइन्टीन इस तरीके से ही कर रहा है, लेकिन फिर भी क्या हालात हैं, हमें कोऑपरेट करना है। विद दिस ऑब्जेक्टिव, अब इस, इसके कारण के, इसी कारण से कि उनकी कंपनी की एक रेगुलर इनकम होनी चाहिए, it introduce the permanent settlement, स्थायी बंदोबस्त बोलते हैं इसको, स्थायी बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त बोलते हैं इसको। तो इन्होंने कहा कि परमानेंट सेटलमेंट किया जाए इन 1793 में परमानेंट सेटलमेंट किया। According to the term of the settlement the, इन्होंने कहा राजाज, राजा सा मतलब किंग की बात करते हैं, जो छोटे छोटे तबकों के राजा हुआ करते थे, ताल्लुकदार जमींदार बोलिएगा एक तरीके से। वर, इसमें थोड़ा सा देखिए, वर रिकॉग्नाइज एज ए जमींदार, जो ताल्लुकदार थे जिनको क्या रिकॉग्नाइज किया था, जिसे हम रिकॉग्नाइज करते हैं जमींदार, ताल्लुकदार जमींदार बात एक ही है। They had to be collect the rent from peasant and pay the revenue to the company. तो राजा और जो ताल्लुकदार हुआ करते थे, जमींदार हुआ करते थे, उनको ये रेस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि आप जो किसानों से टैक्स कलेक्ट करें और कंपनी को हैंड ओवर करें। अब जब राजा ताल्लुकदार किसानों से हैंड ओवर करेगा, उनसे टैक्स लेगा, तो वो अपना बेनिफिट भी तो देखेगा देखेगा। तो अब किसानों पर ज़्यादा टैक्स पड़ने लगा, क्योंकि वो अपने बेनिफिट के लिए भी रखेंगे। हालाँकि ब्रिटिशर्स ने कहा था कि इसका एक भाग हम आपको भी देंगे, लेकिन हमें कम से कम उन्होंने फिक्स कर दिया कि आपको इतना टैक्स देना ही है। हर जमींदार या ताल्लुकदार या राजा से उसके एरिया के हिसाब से उन्होंने फिक्स कर दिया कि आपको इतना टैक्स देना ही देना है।
अब उसके बदले में राजा उनसे, किसानों से कितना भी पैसा कलेक्ट करें वो उनकी मर्जी थी। This settlement was called permanent settlement because the amount of revenue to be paid by each zamindar was fix. इसको परमानेंट सेटलमेंट इसलिए कहा गया क्योंकि जो कंपनी को, जमींदार को जो पैसा देना था, टैक्स का जो पैसा, रिवेन्यू का जो पैसा देना था, लगान का जो पैसा देना था, वो फिक्स था कि इतना जमींदार को देना है। And would not be increase in the future. और उसमें एक ये भी शर्त थी कि ये आगे फ्यूचर में इंक्रीज नहीं होगा। आप समझ सकते हैं। तो the company thought that, company ने ये क्यों कहा, कंपनी ने ये क्यों सोचा, कंपनी ये सोचती थी thought that this would ensure that there was a regular revenue into the companies. Company का ये मानना था कि इससे जो है कंपनी की नियमित आय होगी, रेगुलर उसको इनकम होगी और ना कम ना ज़्यादा, एक फिक्स है। Coffers and the zamindars would invest the improving land. और जिनके पास को, जिनके जो कलेक्शन की अथॉरिटी दी है कंपनी ने, वो क्या है, ज़मीन को पैदावार ज़्यादा लेने के लिए उसमें इम्प्रूवमेंट करेंगे, उसमें अपना पैसा लगाएँगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उनका प्रोडक्शन हो और वो ज़्यादा से ज़्यादा किसानों पे पैसा उठाएँ। और कंपनी को तो क्योंकि उन्हें निश्चित ही देना है तो इससे ज़मींदारों का बेनिफिट होगा। तो ज़मींदार जो है लोगों की, किसानों की जो ज़मीन है उसमें इम्प्रूवमेंट कराएँगे, पैसा इन्वेस्ट करेंगे। As they would benefit from the increase production, जैसे ही प्रोडक्शन ज़्यादा बढ़ेगा तो उनको बेनिफिट होगा। लेकिन हुआ क्या, आगे देखते हैं इसमें। टू द जमींदार, जमींदार को ज़्यादा बेनिफिट होगा उन्होंने सोचा, और हम इससे Agriculture जो है प्रोडक्शन भी बढ़ेगा और Agriculture की क्वालिटी भी बढ़ेगी। His right on the land was not secure and he had to take loans from the money lender to pay rent. His right on the land was not secure and he had to take loans from the money lender to pay rent. Failure to pay his rent or the loan resulted in him losing his ancestral land. जो अच्छा, अब इसमें एक और उन्होंने शर्त लगाई थी कि अगर जो उनको लैंड जो सिक्योर किया गया है, अगर वो उसका लोन देने में अनेबल है, जमींदार जिसको जिम्मेदारी दी गई है या कोई लोन नहीं दे रहा है, तो वो मनी लेंडर से, जो मनी लेंडर का मतलब साहूकार, जैसे पहले जो लाला लोग हुआ करते थे, जो पैसे का लेन देन करते थे, वो उससे पैसा लेकर पे कर सकता था। अगर वो फिर भी पे करने में असमर्थ था तो उसकी जो पूर्वजों की ज़मीन थी वो जब्त कर ली जाती थी। तो ये कंडीशन है। अब इसमें देखिएगा, अब अंग्रेज़ तो अंग्रेज़ होते हैं। अब उन्होंने कहा, बोला ठीक है, इस सिस्टम इन्होंने चलाया। अब उन्होंने कहा कि भाई वो सारे सबको लूटना चाहते थे, अब वो ज़मींदार को थोड़ा ज़्यादा है। अब उन्होंने कहा कि जमींदारों ने क्या किया इस बीच में? जमींदारों ने क्या किया? जनता से बहुत ज़्यादा पैसा, जो किसानों से बहुत ज़्यादा पैसा लिया और कंपनी को फिक्स उन्होंने अमाउंट दे दिया। लेकिन उन्होंने जैसे कंपनी सोच रही थी कि भाई एक जो किसानों के जो खेतों में इन्वेस्ट करेंगे प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए ताकि इनको बेनिफिट, तो उन्होंने ऐसा नहीं किया, क्योंकि जो लैंड था दैट वाज नॉट फिक्स, वो परमानेंट नहीं था कि एक ज़मींदार के पास में इतना ही रहेगा। क्योंकि फिर उन्होंने कहा कि आज हम यहाँ के जो जहाँ के हम हमें टैक्स कलेक्शन का जो जिम्मा दिया गया है, यहाँ के बजाय हमें ट्रांसफ़र कर दिया कहीं दूसरी जगह, तो हम क्यों इन्वेस्ट करें। तो ये सिस्टम से जो ब्रिटिशर्स ने सोचा था वो उसको फॉलो नहीं कर रहा था। अब इसको बदलने के लिए उन्होंने दूसरा सिस्टम लागू किया, उसका नाम था द महालवारी सिस्टम। इसको ध्यान कर लेना, ये सिस्टम बोर्ड में भी आते हैं, या मतलब की बात करें कंपटीशंस की बात करते हैं, क्योंकि टेंथ में तो ये सिस्टम है नहीं आपका, नाइन टेंथ में, नाइन टेंथ का दूसरा History आपका आ जाता है। लेकिन अगर इन कंसर्न इन फ्यूचर की बात करते हैं, आप कोई I S, P C S या फिर आपको कहीं कंपटीशन या दरोगा की भर्ती आप देखना चाहते हैं, या पुलिस की देखना चाहते हैं, या आर्मी की, नेवी, एयरफोर्स की, तो उसमें इस प्रकार के जो History के क्वेश्चन इसमें से आपके आते हैं। तो इसको आप ज़रूर नोट डाउन कर लेंगे अपने ब्रेन में। अब 1822 की बात करें, an Englishman called Holt Mackenzie, इसे मैकेंजी के नाम से बोलते हैं, created a new system called the Mahalwari system. Under this, under this collector is inspected the land. इसके साथ में देखो सारा का सारा कलेक्शन ऑफ रेवेन्यू ही है, लगान का कलेक्शन ही है। अब इसके अंदर में क्या करता है, जो कलेक्टर होता था, जो उसका सर्वे सर्वा होता था, वो लैंड को पहले इंस्पेक्ट करता था, उसको देखता था कि किस प्रकार का लैंड है। And measure the field of every village, और पूरे गांव का जो, जो फील्ड है, जो खेती है, जो खेत थे, उनको वो मेजर करता था, मापता था, नापता था। Then the estimate revenue each plot, और फिर वो हर, हर खेत का ये बताता था कि इसमें इतना प्रोडक्शन होगा और इस पर इतना लगान लगाया जाएगा। Within the village was added up, उस ऐड कर दिया था। द टोटल वाज रिवेन्यू, अगर total revenue that each village mahal, जितना भी होता था रिवेन्यू जो कलेक्ट होता था, revenue that each village mahal was suppose to pay, अब वो पूरे गांव की जिम्मेदारी थी कि सारे लैंडों को उन्होंने माप लिया, सब लैंड पे बता दिया कि इस पे इतना प्रोडक्शन होगा और इतने प्रोडक्शन पर हमें इतना रेवेन्यू चाहिए, लगान चाहिए। तो वो पूरे गांव की जिम्मेदारी दी देती। विलेज का मतलब महल से था कि इस गांव से हमें इतना टैक्स चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। This revenue was to be periodically revise, और एक चीज़ है, ये समय समय पर ये जो रिवेन्यू था, ये लगान था, पीरियोडिकली रिवाइज, समय समय पर ये रिवाइज होता रहता था। The village headman had to be responsibility, और जो विलेज का जो बुजुर्ग व्यक्ति होता था, प्रधान होता था, मुखिया होता था, उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी थी, उसकी जिम्मेदारी थी कि वो उसको कलेक्ट करे and pay to it to the company, और वो कंपनी को पे करे।
अब इसमें एक सिस्टम आपका आ गया, उसमें फिक्स था लेकिन इसमें फिक्स नहीं था। ज़मीन की पहले इसमें पूरा पैमाइश की गई, फिर प्लॉट के खेती के हिसाब से जो पार्ट था उसके हिसाब से उसमें टैक्स रेवेन्यू सेटलमेंट किया गया, फिर टोटल रेवेन्यू को जो फिर गांव की जिम्मेदारी दे दी गई कि आप गांव को जो टोटल इस गांव से इतना, इस फील्ड में इतना, इस फील्ड में इतना, सारों का एक एवरेज निकाल के पूरा एक साथ सेट करने के बाद में फिर वहाँ के जो मुखिया होते थे उसके कहा गया कि आप यहाँ से कलेक्ट करें और आप हमें रिवेन्यू दें। अब इसमें आप देखिएगा जमींदार वो अलग हट गया है, इसमें तालुकदार जमींदार या राजा वो अलग हट गए। अब डायरेक्ट भी ये जो सेटलमेंट है, ये किस किस के बीच में सेटलमेंट आया है आपका? ये सेटलमेंट आया है ब्रिटिश कंपनी के और किसानों के, यानी कि फार्मर्स के, फार्मर्स और ब्रिटिश कंपनी के अंडर में ये सारा सिस्टम आया। तो इसको थोड़ा सा आप देखेंगे। अब यहाँ पे revenue and paying it to the company, the Mahalwari system was put into effect in the north north west, north west provinces, north west provinces, north और वेस्ट प्रोविंसेस का मतलब आप समझ सकते हैं कि नॉर्थ वेस्ट प्रोविंसेस में हम आते हैं। अगर इंडिया का अगर आप इसे पार्ट कर लें, यहाँ से बात कर लें, यहाँ पे इंडिया को अगर हम कर लें, यहाँ पे नॉर्थ है, यहाँ पे साउथ है, यहाँ पे आपका ईस्ट है और यहाँ पे आपका वेस्ट है। तो ये नॉर्थ साउथ, वो नॉर्थ वेस्ट आपका ये एरिया आ जाएगा, ये नॉर्थ वेस्ट एरिया आ जाएगा जिसमें आपका पूरा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश ये सारा का सारा इसमें आपका एरिया आ जाता है। तो इसको थोड़ा सा मैप के रीडिंग से भी आप पढ़ने की कोशिश करें। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो collecting revenue was paying to the company, Mahalwari system put in the effect in north west provinces of Bengal. अब ये आता बंगाल, अभी तो मैंने नॉर्थ वेस्ट आपको बताया था, इंडिया का बताया था, इंडिया में ये पड़ेगा, लेकिन ये सबसे पहले कहाँ स्टार्ट किया गया था? बंगाल का अगर हम लेते हैं, अगर हम बंगाल ले लें, हम ले लेते हैं बंगाल, बंगाल के हम चार ऐसे हिस्से कर, किसी का जब नॉर्थ वेस्ट देखना तो उसके मिडिल से आप देखेंगे नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट, तो ये नॉर्थ वेस्ट बंगाल की बात कर रहे हैं। बंगाल में, नॉर्थ वेस्ट बंगाल में ये सबसे पहले लागू किया गया। बंगाल उस समय प्रेसिडेंसी थी, यानी कि एक प्रकार से ब्रिटिश स्टेट था, प्रोविंसेस था। Most of this area was now as a part of the present day Uttar Pradesh. अब, अब एक बात समझिए, मैंने अभी कहा था आपको कि उत्तर प्रदेश में आया था। पहले क्या थे, उनकी तीन चार ही प्रेसिडेंसीज बनी हुई थी, तो पूरा जो इंडिया था उन्होंने तीन प्रेसिडेंसीज में बांटा हुआ था जो ब्रिटिश के अंडर में था। तो वो बंगाल प्रेसिडेंसी में ही ये एरिया आता था, और नॉर्थ वेस्ट का एरिया मोस्टली क्या था, वो उत्तर प्रदेश में था। कहाँ था? उत्तर प्रेसिडेंसी उस समय बंगाल की थी, उसमें ध्यान करना है आपको, ये ज़रूर आपको रिमाइंड करना है। तो ये सिस्टम आपको, आपको हमने आज बताया। तो हमने आज आपको ये रिवाइज भी किया है और एक नया सिस्टम आपको माहलवारी सिस्टम भी हमने आपको एक्सप्लेन किया है। डियर स्टूडेंट, आप अपनी बुक को पढ़िएगा, इसमें से ऑब्जेक्टिव पकड़िएगा, कौन से क्वेश्चन इसमें बन सकते हैं। जैसे इसमें क्वेश्चन के बन सकते हैं कि when In which year Mahalwari settlement establish, तो इसमें बोल सकते हैं 1822। Who, who recognise, who establish the Mahalwari system, उसमें हॉल्ट मैकेंजी। इस तरीके से आप ऑब्जेक्टिव बना सकते हैं और उसके आंसर दे सकते हैं। और I will say to you only that you have to be prescribe the my channel so that I can give you the special knowledge. In future I will, uh, upload the different type of the, uh, SST material so that you can be get more and more knowledge. Thank you. Have a nice day.